Good morning students. So we have to discuss about uh, our next uh, chapter. Next next chapter what uh, मतलब ये चैप्टर जो टू पढ़ रहे हैं हम लोग पीपल एंड रिसोर्स का। नेक्स्ट पेज है पेज नंबर सेवनटीन। अब देखिए इसमें फिगर 2.1 दिया हुआ है। इसके अंदर डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं पीपल एज रिसोर्स का। पीपल किस प्रकार से आपका एक रिसोर्स के रूप में, एक संसाधन के रूप में है। तो इसमें कुछ डिस्कशंस भी आप देख रहे हैं। What is the human resource, human resource के बारे में पूछा गया। It is it is like land और लेबर, ये लैंड लेबर की तरह है, क्या है जो भी है। अब देखिए इसमें जो पिक्चर दिया हुआ है इसके अंदर बता रहा है आपका कि looking looking at the photographs can you explain how a doctor, teacher, engineer and a tailor are an asset to the economy. किस प्रकार से जो डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं और आपके जो टीचर्स हैं वो एक इकोनॉमिक के लिए, एक अर्थ अर्थव्यवस्था के लिए, एक देश के लिए आपका जो है वो एसेट है, एक संपत्ति के रूप में काम करते हैं, एक संपत्ति के रूप में काम करते हैं, एसेट्स के रूप में काम करते हैं। इसमें ये बताने का काम किया गया है। देखिए आप तो जाहिर सी बात है ये है ही है, हाँ नहीं है क्या? हाँ अगर नहीं रहेंगे तो फिर और भी तमाम चीज़ें कैसे हो पाएंगी। तो आप इसमें देखिए, not only do the more educated and the healthier people gain through higher income, society also gain in other indirect. जो पढ़ा लिखा है या जो हेल्दियर है सिर्फ उसका लाभ उसे ही नहीं मिलता है, उसके अलावा जो सोसाइटी है, जो समाज है, उसको भी इसका लाभ होता है। So indirect way because the advantage of a more educated और healthier population spreads to those also who themselves we are not directly educated और गिवन हेल्थ केयर। देखिए वैसे लोग जो स्वस्थ हैं, शिक्षित हैं, पढ़े लिखे हैं, हाँ उनका लाभ सिर्फ उन्हें अपने आप को ही नहीं मिलता है, इसका लाभ जो है आपका दूसरे लोगों को मिलता है, सोसाइटी को मिलता है, समाज को मिलता है। एग्जाम्पल फॉर में आप देख लीजिए, अगर आपका मान लीजिए एक एजुकेटेड पर्सन है, जस्ट लाइक ए टीचर, तो वो पढ़ा हुआ है, उसके अंदर तो एजुकेशन है ही है, मगर वो अपने एजुकेशन के द्वारा क्या करता है, दूसरे लोगों को एजुकेटेड करता है, दूसरे लोगों को मोरल वाली बात बताता है और अच्छा काम करता है। उसी प्रकार एक डॉक्टर है, वो वो जानता है, वो कॉन्शियस है अपने स्वास्थ्य को लेकर, अपने हेल्थ को लेकर के। ठीक उसी प्रकार जो है आपका वो दूसरों के स्वास्थ्य को लेकर के भी तत्पर रहता है, आ, और उस वो दूसरों को मतलब स्वस्थ करता है। तो कहीं ना कहीं <coughs> इसका लाभ जो है वो लोगों को मिलता है। देखिए आप, in fact human capital is no human capital is one way superior to the other resources like land and physical capital. अब देखिए जो आपका ह्यूमन रिसोर्स है वो क्या है, सुपीरियर है, सबसे सर्वोच्च है। हाँ, चाहे वो फिजिकल कैपिटल हो या लैंड हो, सबसे सुपीरियर कौन सा रिसोर्स है, ह्यूमन कैपिटल या पीपल एज अ रिसोर्स है। Human resources can make use of land and capital, क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स ही है जो लैंड का यूज करता है, कैपिटल का यूज करता है, पूंजी का यूज करता है। Land and capital can not become useful on its own. और लैंड हो या कैपिटल हो, पूंजी हो, वो अपने आप में वो किस यूज लायक नहीं है जब तक उसमें ह्यूमन उसमें इंटरफेयर करके नहीं करता है और उसको यूज लायक नहीं बनाता है, तब तक ये सब रखे पड़े रहेंगे। मैंने बताया आपको कि धरती पर सोना है, चांदी है, हीरा है, मोती है, तमाम चीज़ें हैं, मगर वो यूजफुल नहीं हो पाएंगे अगर ह्यूमन उसको नहीं चाहे, उसको टेक्नोलॉजी के तरीके से नहीं कर पाए और उसको यूज़ नहीं कर पाए।
और उसको एक वैल्यूएबल गुड्स के रूप में कन्वर्ट नहीं कर पाया। देखिए आप for many decades in India a large population has been considered a liability rather than an asset बहुत दशकों तक ऐसा हुआ है कि भारत के जो पॉपुलेशन है, उसको हमारे यहाँ अभी भी पॉपुलेशन को हमारे क्या समझा जाता है? एक बोझ समझा जाता है कि पॉपुलेशन है, इतने ज़्यादा लोग हैं, इनको कैसे फीडिंग कराया जाएगा, इनको कैसे हेल्दी रखा जाएगा, इनको किस प्रकार से खाना खिलाया जाएगा हाँ ये इनके, इनको कैसे रोज़गार दिया जाएगा। तो बहुत दशकों तक हमारे यहाँ एक ऐसा मतलब कि रहा है कि हम लोग इसको एक लाइबिलिटी के रूप में देखते रहे हैं। But a large but a large population need not be a liability मगर एक बड़ा पॉपुलेशन जो है, इसको हम लोग लाइबिलिटी के रूप में ना लें, एक दायित्व के रूप में ना लें, एक बोझ के रूप में ना लें। So population need to be a liability it can be turn into productive assets by investment in human capital इस जो लाइबिलिटी इसको हम लोग समझते हैं, इसको हम लोग टर्न कर सकते हैं किस रूप में, एक ह्यूमन कैपिटल के रूप में इसको हम लोग टर्न कर सकते हैं। ये कोई बोझ नहीं होगा, ये कोई दायित्व नहीं होगा किसी देश का, बल्कि ये हमारे लिए एक प्रोडक्टिव एसेट्स होगा। प्रोडक्टिव एसेट्स होगा मतलब उत्पादन करने वाले एक हथियार होगा, एक संपत्ति होगा by investment in human capital ताकि हम लोग जो इन्वेस्टमेंट करेंगे ह्यूमन कैपिटल के अंदर में for example spending resources on education हम उनके अंदर एजुकेशन डालेंगे, उनको पढ़ाएँगे हेल्थ फॉर ऑल सबको स्वस्थ रखेंगे, मस्त रखेंगे training of industrial and agricultural workers works सब लोगों को आपका जो ट्रेनिंग देंगे इंडस्ट्रियल के लेकर के आई I T I और तमाम जो कोर्सेज होती हैं पॉलिटेक्निक होती हैं या इंजीनियरिंग वगैरह होती हैं, वो सब उनको स्किल स्किल्ड करेंगे। एग्रीकल्चरल वर्कर वर्कर्स जो आपके कृषि करने वाले, काम करने वाले लोग हैं, उनको भी हम लोग use of in the use of modern technology उनको भी हम आधुनिक तकनीक सिखाएँगे useful scientific research and so on हाँ बहुत से आपके वैज्ञानिक शोध जो है हम लोग कर करके मनुष्य के आधार पर, मनुष्य के द्वारा कर, करेंगे और करता है और इसके आधार पर क्या होता है, उसको हम लोग रिसोर्सफुल ह्यूमन कैपिटल के रूप में बनाएँगे और इससे क्या होगा हमारा जो है कि ये एक एसेट तैयार होगा, ना कि एक आपका लाइबिलिटी एक बोझ नहीं तैयार होगा। देखिए यहाँ पे हम लोग को we have to discuss about a story of Sakal. Sakal एक, सकाल के बारे में हम लोग एक स्टोरी जानेंगे। देखिए there were two friends Vilas and Sakal living in the same village Semapur. अब देखिए एक गांव है जहाँ पे विलास और सकाल करके दो लोग हैं और दोनों एक ही गांव के अंदर में रह रहे हैं। तो हम अगले टॉपिक में, अगले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे उसका स्टोरी, आपका जो विलास है। But now here we have discuss about the Sakal. So Sakal was a twelve year old boy, बारह साल का लड़का है। His mother Sheela looked after domestic chores, उसकी माँ घरेलू कामकाज देखती है। His father Boota Chaudhary worked in agricultural field, उसके पिता खेत में काम करते हैं। Sakal helped his mother in domestic chores, अब उसकी जो माँ है, माँ को हेल्प करता है सकाल घर के कामों में। He also looked after his younger brother Jitu and sister Situ, वो अपने भाई का भी देखभाल करता है। His uncle Shyam had pass a matriculation examination, उसका चाचा जो है मैट्रिकुलेशन एग्जाम पास किया हुआ है। Out was sitting idle in the house as he had no job, और वो क्या है, एक बेकार पड़ा हुआ है, उसका चाचा कोई काम नहीं मिल रहा है उसे, कोई काम कर ही नहीं रहा है जो भी है। Boota and Sheela were eager to teach Sakal.
अब बूटा और शीला जो है, उसके माता पिता हैं, वो उनके अंदर इच्छा है कि वो अपने बच्चों को पढ़ाए मतलब सकाल को एजुकेशन दिया जाए, बढ़िया से पढ़ाया जाए। They force him to join the village school which he soon joined उसके माता पिता उसको फोर्स करते हैं कि भाई तुम स्कूल में नाम लिखवा लो। वो ज्वाइन भी कर लेता है। He started studying and completed his higher secondary examination और वो पढ़ता है और हायर सेकेंडरी मतलब आपका मैट्रिकुलेशन या जो भी इंटर वगैरह वो पास कर लेता है। His father persuaded him to continue his studies उसके फादर उस पर जोड़ लगाते हैं कि भैया तुम अपना स्टडी जो कंटिन्यू रखो। He raise to a loan for Sakal a study a vocational course in computers वो एक लोन लोन भी उठाता है उसके पिताजी, बूटा चौधरी, ताकि वो वोकेशनल कर ले कंप्यूटर के अंदर में। Sakal was meritorious and interested in studies from the beginning जो सकाल है वो क्या है? प्रतिभाशाली स्टूडेंट है मेरिटोरियस है और उसकी रुचि है पढ़ाई में, शुरुआत के दिनों से ही रुचि है। With a great vigour and enthusiasm he completed his course वो काफ़ी उत्साह के साथ और बहुत इच्छा के साथ जो है उसने अपने कोर्स कंप्लीट किया। After some time he got a job in a private firm वो एक प्राइवेट निजी फार्म में जॉब मिल गया उसको। He even designed a new kind of software उसने सॉफ्टवेयर का निर्माण कर दिया। देखिए this software help him increase the sale of the firm और फार्म मतलब एक कंपनी हाँ एक कंपनी होगा जिसको फार्म कहते हैं, कारखाना वाला जो कंपनी होती है तमाम चीज़ें, कोई प्रोडक्शन करता होगा या जो भी चीज़ें होती होंगी उसके आधार पर तो उस फार्म के अंदर वो काम करता था तो उसमें क्या हुआ आपका कि help him increase the sale of the farm farm का जो सेल है उसके उस उसमें प्रोडक्शन में मदद हुआ, इसके द्वारा बनाए गए सॉफ्टवेयर से। His boss acknowledge his service and rewarded him with a promotion उसके बॉस के नॉलेज में ये चीज़ें गई हाँ उसके सर्विस को मतलब अच्छा किया और उसको रिवार्ड किया गया, उसको मतलब उसको सैलरी वगैरह बढ़ा दी गई होगी। तो आपने ये स्टोरी देख लिया सकाल का। तो इस सकाल के बाद हम लोग बिलास की बात करेंगे तब आपको क्लियर हो जाएगा कि आखिर इस स्टोरी का मतलब क्या निकलता है। तो सो इसमें यहाँ तक यही रहेगा अभी तक, ठीक है स्टूडेंट्स।